नमस्कार दोस्तों अगर आपके घर में लच्मी रूपी बेटी का जनम हुआ है तो आपको हमारी तरफ से हादिक सुपकमना है क्यूंकि बेटी से ही घर की रोनक होती है लेकिन यादी आपने अपने घर की इस रोनक के भविष को सुरक्षित करने के लिए कुछ नहीं किया है और अपने बेटी के भविष को लेकर उलजन में हैं तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है क्यूंकि इस वीडियो में हम आपको सुकन्या समरीधी योजना के बारे में बताएंगे जिससे आपकी बेटी का भविष भी सुरक्षित हो जाएगा और आप अपनी बेटी का साधी धूम धाम से कर पाएंगे तो दोस्तो सुकन्या समरीधी योजना के लिए एपलाई कैसे करना है और इसकी क्या प्रक्रिया है वीडियो सुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि ऐसी ही योजना की जनकारी आप तक पहुचती रहे दोस्तो सुकन्या समरीधी योजना के तहट आप मात 20 रुपए में खाता खोल सकते हैं जिस पर ना केवल आपको 7.6% की दर से ब्याज मिलेगा बलकि योजना के मैचूर होने पर एक मुस्त रासी मिलेगा जिससे आप अपनी बेटी की साधी धूम धाम से कर पाएंगे और अपनी बेटी का भविश्वी सुरक्षित कर पाएंगे इस योजना में एप्लाइ करने के लिए आपकी बेटी का उम्र 10 साल या इससे कम होना चाहिए और आपको 14 वर्स तक प्रीमियन देना होगा आपकी बेटी के नाम पर खाता खोलने के बाद या खाता आपकी बेट की उम्र 18 साल होने के बाद ही आप इस खाते से पैसे की निकासी कर सकते हैं वहीं अगर आप 21 साल तक इंतजार करते हैं तो आपको रासी के रूप में और ज़्यादा पैसे मिलेंगे एक्जांपल के लिए अगर आप हर साल 1.5 लाक रूपे का निवेस्ट सुकन्या समरीदी योजना में 14 वर्ष तक करते हैं तो फल्सवार रूप 21 वर्ष के बाद आपकी बेटी को तीर सत लाक रूपे से ज़्यादा मिलेंगे जिससे आपकी बेटी की साधी धूम धाम से हो जाएगी और इसके भविस्ट के लिए कुछ पैसे बच भी जाएंगे दोस्तो इस योजना में एप्लाइ करने के लिए कुछ डोकमेंट लगेंगे जिने फॉर्म के साथ एटेज करके जामा करना होगा वह डोकुमेंट से आपके बेटी का अधार कार्ड, बेटी के बेंग खाते की पासबूक, मातापिता का अधार कार्ड, आयपरमान पत, जाती परमान पत, निवास परमान पत, मॉबाइल नंबर और बेटी का पासपॉर्स साच का फोटो अब दोस्तों बात करते हैं इस योजना के लिए apply कैसे करना है तो दोस्तों इस योजना के लिए apply offline करना होगा सुकर्ण्या समरीदी योजना में आवेधन करने के लिए आपको अपनी नजदिकी पोस्ट ओपीस या बेंक में जाना होगा और इस योजना का form मांगना होगा, form मिलने के बाद form को ध्यान पुर्बक भरना होगा और मांगे जाने वाले documents को self attach करके form के साथ attach करना होगा और form को post office या bank में जमा करना होगा, form जमा करने के बाद आपको रसीद मिल जाएगा और इस तरह आपके बेटी के नाम सुकन्या सम्रिदी योजना का खाता खुल जाएगा और उसका भविस्ट उज्वल हो पाएगा तो दोस्तो यहाँ जनकारी आपको कैसी लगी हमें comment में बताए अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करें और share करें अगर वही आप हमारे channel पर नए हैं तो हमारे channel को subscribe कर लें तो मिलते हैं एक और नए interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत